Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने एक टाइम टेबल बना लिया है और हर दिन आप लोगों के लिए सिक्स से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए वीडियोस आएंगे। हमने ये डिसाइड किया कि लगभग हमारे चैनल पे हर दिन सात से आठ वीडियो डेली जाएंगे हर एक स्टैंडर्ड के लिए, सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व। सोचो यार कितना बेहतरीन तरीके से मेहनत किया जा रहा है और इतना मेहनत शायद किसी के लिए नहीं हमने किया होगा, मतलब इतना ज्यादा मेहनत। तो यार इसी के लिए हमारे वीडियोस को जितना हो सके देखो, कॉन्सेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करो, अपने दोस्तों को बताओ हमारे स्ट्रगल के बारे में, हमारे मेहनत के बारे में, तभी शायद लोगों को पता चलेगा। ठीक है, तो आज अगेन लेकर आया हूं सिक्स स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स का वीडियो। और मैथ्स का जैसा हम, हमने स्टार्ट किया था चैप्टर नंबर टेन जिसका नाम है Equations, तो आज ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। आज दूसरा लेक्चर है इस चैप्टर का जिसमें हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर 27 को भी सॉल्व कर देंगे। ठीक है, तो मजा आने वाला है, हमारे साथ बने रहिएगा, एंड तक वीडियो देखना, बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग ये जो एक्सरसाइज है, ये जो प्रैक्टिस सेट है, ये होने वाला है। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं प्रैक्टिस सेट 27 की। तो जैसा कि आप जानते हैं यार कि मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको प्रैक्टिस जरूर करना पड़ेगा। तो एक चीज मेरा कहने का मतलब यह है कि आपको ना जब भी आप हमारे वीडियोस देखते हो तो वीडियोस देखने के बाद आपको समझ में आ जाता है कि कोई भी चीजों को कैसे सॉल्व किया जाता है, ये समझ में आ गया। दूसरा, जब आप उसको समझ लेते हो, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, फॉर्मूले समझ में आ गए, कैसे सॉल्व करना है समझ में आ गया, तो आप ना उसको प्रैक्टिस भी करो। जैसे आपने आज वीडियो देखा, वीडियो देखने के बाद अगर आपके पास टाइम है तो तुरंत उसको प्रैक्टिस कर लो, अगर आप तुरंत टाइम नहीं है तो जब भी आपको टाइम मिले एक दिन के अंदर, दो दिन के अंदर, तो आप उस चीज को प्रैक्टिस करो, उस एग्जाम्पल्स को प्रैक्टिस कर लो। एक बार कर लोगे, बिना देखे आंसर निकाल पा रहे हो, अगर सॉल्व कर पा रहे हो तो समझ लेना कि आपको वो टॉपिक बहुत अच्छे से समझ गया। ठीक है, चलिए शुरुआत शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो अगेन एक चीज बोलना चाहूंगा, इंस्टाग्राम अगर आप यूज करते हो तो मुझे फॉलो कर सकते हो, टेलीग्राम हमारा ग्रुप है, ज्वाइन कर लो, और एप्लीकेशन है jrtutorials का एप्लीकेशन, प्ले स्टोर में जाके jrtutorials का ऐप को डाउनलोड कर लेना। ठीक है, और अच्छे अच्छे रिव्यूज दे देना। ठीक है, समझ में आ गया, इंस्टॉल कर लेना ऐप को, और साथ ही में कीप स्टडिंग हार्ड, बहुत मेहनत करना है दोस्तों आप लोगों के लिए। चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 27 की, इसमें क्या क्या चीजें हमें देखना है इसको समझते हैं। तो पहला क्वेश्चन दिया है, rewrite the following using a letter. हम लोग को एक लेटर यूज करना है। हाँ, ऑब्वियसली हमने फर्स्ट लेक्चर में ही देखा था कि equation का मतलब ये होता है कि अगर कोई नंबर और कोई letter A B C D X Y Z अगर दोनों साथ में आ जाता है तो उसको equation बोलते हैं और उसको सॉल्व करना होता है। जैसे कि यहां पे क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले the sum of a certain number and three. तो यहां पे हमको पूछा है कि इसका हमें एक लेटर का इस्तेमाल करके ना यहां पे रीराइट करना है। तो ये वर्ड में लिखा हुआ है, तो हमें यहां पे बोल रहा है कि the sum of a certain number and three, मतलब एक कोई सर्टेन नंबर है और थ्री का हमें क्या करना है, एक तरीके से क्या करना है, the sum of certain number और थ्री को लिखना है। तो कोई भी एक नंबर हो सकता है, ठीक है। अब वो नंबर क्या होगा मुझे पता नहीं है, तो मैं उसको मान लूंगा एक्स।
मैं क्या मान लूंगा उसको, x मान लूंगा, क्योंकि मुझे पता ही नहीं है ना कि वो कौन सा नंबर है, समझ में आ रहा है। तो उसको मैंने क्या मान लिया, x मान लिया। अब एंड थ्री है, मतलब सम करना है, सम मतलब क्या होता है, प्लस, मतलब वो कोई नंबर x होगा और उसके साथ प्लस हो जाएगा थ्री, तो x प्लस थ्री इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा x प्लस थ्री, मतलब कोई एक नंबर और प्लस हो रहा है थ्री, तो x plus three is the equation. यहाँ पे हमारा equation क्या बन रहा है, x प्लस थ्री, खत्म। कितना इजी था। तो बस उस चीज को समझना है। अब जैसे कि सेकंड क्वेश्चन देखो, the difference obtained by subtracting 11 from another number. कोई एक नंबर होगा उसको सब्ट्रैक्ट करना है 11 से, ठीक है ना, यानी कि 11 क्या हो रहा है, सब्ट्रैक्ट हो रहा है कोई नंबर से। तो समझ लो कोई भी एक नंबर मेरे पास x नाम का, ठीक है, x नाम का कोई भी एक नंबर है और उसमें से क्या सब्ट्रैक्ट हो रहा है, 11 सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो x माइनस इलेवन ये उसका आंसर हो गया। कितना इजी आप देख पा रहे हो। तो बस इसी प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में आएंगे, अगर इस क्वेश्चंस में से आया तो, मतलब ऐसे कैटेगरीज में आया तो, तो आपको बस समझना है क्वेश्चन को। कोई भी अननोन नंबर अगर है, ठीक है ना, कोई नंबर है तो उसके जगह पे एक्स ले लो, वाई ले लो, कुछ भी ले सकते हो, और जो भी चीज आपको दिया हुआ है सब्ट्रैक्ट करने 11 बोला था तो एक्स माइनस इलेवन कर दिया, ठीक है। अब देखो तीसरा, देखो इसको समझो क्या बोल रहा है कि the product of 15 and another number, मतलब कोई एक नंबर है समझ लो 15, यहां पे दिया हुआ है 15 और प्रोडक्ट करना है। प्रोडक्ट मतलब क्या होता है, मल्टीप्लीकेशन। प्रोडक्ट मतलब क्या होता है, कोई भी चीज का प्रोडक्ट कब आता है, जब दोनों में मल्टीप्लीकेशन होता है। तो क्या बोल रहा है, the product of 15 and another number, तो मतलब एक तो नंबर 15 है और कोई दूसरा नंबर जो होगा मल्टीप्लाई करना है कोई दूसरा नंबर, समझ लो मैंने मान लिया x, तो 15 मल्टीप्लाई बाय x कितना हो जाएगा, 15x, खत्म। मतलब the product of two number, एक 15 है और एक कोई दूसरा नंबर है, तो दूसरा नंबर कौन सा है, x है, पता नहीं कोई भी हो सकता है, 1 2 3 से लेके कुछ भी हो सकता है, ठीक है। चौथा देखो क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है देखो समझो इसको, 4 times a number is 24, 4 times मतलब 4 मल्टीप्लाई बाय 4 मल्टीप्लाई बाय अ नंबर, नंबर कोई भी हो सकता है, तो 4 है मल्टीप्लाई बाय कोई भी नंबर कर लो, तो मैंने x ले लिया, तो 4 मल्टीप्लाई बाय कोई नंबर x ले लिया मैंने, और वो क्या है इज 24, मतलब इज इक्वल टू 24, तो 4x is equal to 24, ये हमारा क्या बन गया, equation बन गया। तो हमने रीराइट कर लिया, क्वेश्चन यही पूछा था ना, रीराइट करो, कितना आसानी से कर लिया आप देख पा रहे हो, करेक्ट है, कोई परेशानी यहां तक? तो यार इससे इजी कुछ हो ही नहीं सकता, इतना सिंपल तरीके से हमने इसको सॉल्व करके दिखा दिया, करेक्ट है, समझ में आ रहा है। आगे बढ़ जाए, क्वेश्चन नंबर 2 पे जाते हैं, देखते हैं क्या पूछा है। क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 2 ये बोल रहा है, देखो अब यहां पे सबसे पहले इस चीज को समझते हैं हम लोग, ठीक है, क्या दिया हुआ है इसको हम लोग समझते हैं। देखो ध्यान से सुनना बच्चे लोग, अगर आप इस चीज को समझ पा रहे हो बहुत इजी लगेगा आप लोग को ये चीज, ठीक है, ध्यान से देखना, ठीक है। देखो समझते हैं इसको, सबसे पहले कलर चेंज कर लेता हूं, येलो ले लेता हूं। चलो यहां पे बोल रहा है find out which operation must be done, मतलब कौन सा ऑपरेशन करना है, प्लस माइनस मल्टीप्लीकेशन डिवाइड, ये चार मैथमेटिकल ऑपरेशन होते हैं, या तो प्लस होता है, या तो माइनस होता है, या तो मल्टीप्लीकेशन, या तो डिवीजन। तो हमें बोल रहा है कि इसमें से हम लोग को कौन सा ऐसा करना है और उसको सॉल्व करना है। यहाँ पे बोला है देखो सॉल्व देम, तो सॉल्व करना है तो सबसे पहले यहाँ पे देखो x plus nine is equal to eleven हो गया, x plus nine is equal to eleven, तो x है प्लस नाइन है इज इक्वल टू इलेवन है, ठीक है, x plus nine is equal to क्या है दोस्तों, इलेवन है, ठीक है। तो आपको क्या करना है ना, बिल्कुल एकदम अच्छी तरीके से, ठीक है, बिल्कुल अच्छी तरीके से इसको फॉलो करना है, ठीक है ना, एकदम अच्छी तरीके से अगर आप देखोगे तो आपको ये बहुत ज्यादा इजी लगेगा, ठीक है। अब इसमें यह बोल रहा है हम लोग को कौन सा ऑपरेशन करना पड़ेगा on the both side of this equation in order to solve them, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, अगर इसको मुझे सॉल्व करना होता तो मैं क्या करूंगा, सिंपल तरीका क्या है मेरा, अगर इसको मुझे सॉल्व करना होता तो सिंपल तरीका क्या है, हम लोग इस नाइन को, इस नाइन को दोनों साइड से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। मतलब ये x plus nine is equal to eleven है, अगर मैं ऐसा करूं तो x plus नाइन को लिखा है मैंने जो ये सेम, ये जो x plus नाइन जो लिखा है ये सेम ऐसे एज इट इज लिख दिया, ठीक है। अब ये दोनों को मुझे क्या करना है, बोथ साइड में ऐसा क्या मैथमेटिकल ऑपरेशन लगाना है कि मेरा आंसर आ सके, मतलब सॉल्व करना मतलब आंसर लाना। तो अगर मैं ये नाइन जो लिखा है इसको यहां पे माइनस करूं, यही नाइन को वापस माइनस करूं और उसको बैलेंस करने के लिए इक्वल के ये साइड में नाइन को माइनस करूं, मतलब दोनों साइड मैंने नाइन को माइनस किया तो हमारा क्या हो जाएगा, ये x बचेगा क्योंकि ये नाइन और ये नाइन कैंसिल हो जाएगा, plus nine minus nine get cancel, ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और इलेवन माइनस नाइन होता है टू, तो यहाँ पे x बच रहा है और इधर पे आ जाएगा टू, तो x is equal to two. मतलब मैंने क्या किया यहाँ पे सब्ट्रैक्ट किया, क्या किया, subtract nine from both side, हमने नाइन को बोथ साइड से सब्ट्रैक्ट किया तब जाके हमारा आंसर आया, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ पे x minus four is equal to nine जो दिख रहा है आपको, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, देखो x माइनस फोर है, माइनस फोर है तो इसको मैं प्लस फोर करूं और इज इक्वल टू ये नाइन है इसको भी प्लस फोर करूं तो क्या हो जाएगा, देखो ये minus four plus four cancel हो जाएगा, यहाँ पे x बच रहा है अकेले और यहाँ पे नाइन प्लस फोर हो जाएगा थर्टीन, तो हमारा x is equal to thirteen answer आ रहा है। लेकिन हमने क्या किया, ऐड किया, क्या ऐड किया, प्लस फोर, तो add plus four both side, ये हमारा आंसर हो गया, add plus four both side, ये हमारा आंसर है। ये जो लिख रहे हैं ना ये हमारा आंसर, ये आंसर नहीं है, आंसर ये है कि हमने क्या किया, हमको ये बताना है कि फाइंड आउट विच ऑपरेशन, हमने क्या किया। तो यहां पे माइनस सब्ट्रैक्ट माइनस किया, सब्ट्रैक्ट नाइन को किया मतलब माइनस नाइन किया, यहां पे प्लस प्लस फोर किया। वैसे यहां पे आप देखो eight x is equal to twenty four आपको दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे मतलब यहाँ पे eight x is equal to twenty four यानी कि ये क्या है, मल्टीप्लीकेशन हो रहा है, ठीक है। तो मल्टीप्लीकेशन अगर हो रहा है यहाँ पे तो हम लोग क्या कर सकते हैं, ठीक है, मल्टीप्लीकेशन हो रहा है तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एट एक्स मल्टीप्लाई हो रहा है ना, तो ये eight x is equal to twenty four है, तो मैं क्या करता हूं दोनों साइड एट को डिवाइड करता हूं, तो डिवाइड बाय एट और यहाँ पे भी डिवाइड बाय एट करता हूं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, एट एट कैंसिल, यहाँ पे एक्स बचा और twenty four divide by eight three होता है, तो x is equal to three हमारा आंसर आ गया। मतलब हमने क्या किया कि डिवाइड एट बोथ साइड, हमने एट को बोथ साइड डिवाइड किया, कितना इजी था, समझ में आ गया। उसी प्रकार यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे x upon six is equal to three है, तो x upon six is equal to three. अब मैं क्या करूंगा, इसको अगर मुझे सॉल्व करना है तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे बताओ क्या करूंगा, ये डिवाइड बाय सिक्स है ना, ये x डिवाइड बाय सिक्स है, तो मल्टीप्लाई बाय सिक्स अगर करूं, यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय सिक्स करूं और यहाँ पे भी मल्टीप्लाई बाय सिक्स करूं, तो ये सिक्स ये सिक्स गेट कैंसिल, तो यहाँ पे x बचेगा और थ्री सिक्स हो जाएगा एटीन, तो हमारा आंसर आ गया। तो हमने यहाँ पे क्या किया, मल्टीप्लाई By six both side, हमने सिक्स को दोनों साइड मल्टीप्लाई किया तो हमारा आंसर आ गया। कितना इजीली आंसर आ गया, आप खुद ही देख पा रहे हो आप, करेक्ट है। कुछ परेशानी यहां तक? इतना इजी एग्जांपल देखा है कभी आपने? बस लॉजिक लगाना था, ठीक है, सॉल्व करके ये बताना था कि कौन सा मैथमेटिकल ऑपरेशन लग रहा है। यहाँ पे सब्ट्रैक्ट नाइन हो रहा है, यहाँ पे प्लस एड फोर हो रहा है, यहाँ पे डिवाइड एट हो रहा है, यहाँ पे मल्टीप्लाई सिक्स हो रहा है, और कुछ भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। करेक्ट, समझ में आ रहा है दोस्तों? समझ में आ रहा है? चलो आगे बढ़ जाते हैं हम लोग, अगले क्वेश्चन पे जाते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पे जाते हैं। अब देखो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोल रहा है, इसको समझते हैं हम लोग फटाफट से। Given below are some equation and the values of variable are this solution to this equation. मतलब हम लोग को ये देखना है कि क्या उसका आंसर सही दिया है, अगर सही दिया है तो यस आएगा, सही नहीं दिया है तो नो आएगा। तो देखो y minus three is equal to eleven लिखा है यहाँ पे, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा मुझे बताओ, y minus three is equal to eleven और y के जगह पे थ्री लिखा हुआ है, तो अगर मैं y के जगह पे थ्री डाल दूं तो थ्री माइनस थ्री जीरो हो जाएगा, तो जीरो is equal to eleven आता है क्या नहीं? इसके लिए यहाँ पे क्या लिखा है, नो लिखा है, यस नहीं आएगा, समझा। यहाँ पे देखो 17 is equal to n plus seven, n के जगह पे क्या लिखा है 10, तो n के जगह पे अगर मैं 10 लिखूं तो 10 प्लस सेवन सेवनटीन होता है, तो यहां पे भी 17 है और यहां पे भी 17 है, तो 17 is equal to 17 हो रहा है, तो इसका सॉल्यूशन क्या है, यस, ये सॉल्यूशन आ रहा है, करेक्ट। कितना सिंपल है। यहां पे देखो 30 is equal to five x है, 30 is equal to five x, तो x के जगह पे 6 है, तो 30 is equal to x के जगह पे क्या लिखना है मुझे 6, तो 5 मल्टीप्लाई बाय 6 हो जाएगा, यहाँ पे 30 आ जाएगा, तो ये भी 30 is equal to 30 आ रहा है, मतलब ये भी सॉल्यूशन है, यस सॉल्यूशन है ना, बिल्कुल सॉल्यूशन है। लास्ट देखो m by two is equal to fourteen, तो m के जगह पे सेवन लिखूं, अगर मैं यहाँ पे m के जगह पे सेवन लिखूं तो सेवन बाई टू फोर्टीन होता है क्या? नहीं होता है, seven by two three point five होता है ना, फोर्टीन नहीं आएगा, मतलब ये सॉल्यूशन नहीं है, नो, ठीक है, सॉल्यूशन नहीं, खत्म। कितना इजी था, ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आएंगे बिंदास, बस जो वैल्यू दिया है उसके जगह पे डाल दो और उसको सॉल्व करो, आंसर सेम सेम आया तो यस है, सेम सेम नहीं आया तो नो है। कितना इजी था, करेक्ट, समझ में आ रहा है दोस्तों कितना इजी है। चलो अभी नेक्स्ट पे जाएंगे जो कि है असली खेल। असली खेल मतलब असली क्वेश्चंस यहां से पूछता है आपके एग्जाम में, ज्यादातर क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं जिसमें आपको सॉल्व करके दिखाना होता है, तो बहुत ज्यादा सिंपल होता है। तो चलो कैसे सॉल्व करना है, इसका मेन और एकदम सिंपलेस्ट टेक्निक क्या है। देखो यहां पे दिया हुआ है y minus five is equal to one, तो आपको करना क्या है, मैं आपको एकदम लॉजिक थिंग बताता हूँ, लॉजिकल थिंग बताता हूँ करना क्या है। यहां पे कभी भी याद रखना y minus five is equal to one दिया है, तो जो वेरिएबल है उसको सबसे पहले लिखो, यहाँ पे जो लिखा हुआ है y, लेकिन ये जो माइनस फाइव है ना, माइनस फाइव हमको एक्चुअल में सॉल्व द फॉलोइंग equation का मतलब क्या होता है कि हमें जो वेरिएबल दिया हुआ है, x दिया है, y दिया है, p दिया है, mz, जो भी दिया हुआ है उसका वैल्यू निकालना है, मतलब उसका आंसर निकालना है। तो यहां पे अगर मुझे y का आंसर निकालना है तो y is equal to लिखना पड़ेगा, समझ में आ रहा है, मुझे y is equal to लिखना पड़ेगा। अगर मुझे y is equal to लिखना है तो ये माइनस फाइव जो है इसको वन के पास भेजना पड़ेगा, तभी तो ये y देखो ये इक्वल है इधर पे और इक्वल के ये साइड y माइनस फाइव है, तो मुझे सिर्फ y यहां पे रखना है, माइनस फाइव को यहां नहीं चाहिए तो माइनस फाइव को उधर भेजूंगा, तो इक्वल के उस साइड जब जाएगा तो माइनस फाइव इक्वल के उस साइड जाएगा तो प्लस हो जाता है। तो याद रखना कि माइनस जब भी इक्वल के दूसरे साइड जाता है तो वो प्लस हो जाता है, प्लस का माइनस होता है, मल्टीप्लाई का डिवाइड होता है और डिवाइड का मल्टीप्लाई होता है। ये दिमाग में रख लो। क्या होता है कि प्लस माइनस बन जाता है, माइनस प्लस बन जाता है, मल्टीप्लाई डिवाइड बन जाता है और डिवाइड जो है मल्टीप्लाई बन जाता है। कब? जब वो एक साइड से, मतलब इक्वल जो होता है ना, ये इक्वल दिख रहा है, इक्वल का सिंबल, ये इक्वल के इस साइड राइट साइड होता है, इक्वल के इस साइड लेफ्ट साइड होता है। तो कभी भी कोई लेफ्ट वाला चीज राइट में जा रहा है तो उसका साइन चेंज हो जाए, राइट वाला चीज भी लेफ्ट में आ रहा है तो उसका साइन चेंज होता है, उल्टा होता है। तो प्लस का माइनस उल्टा, माइनस का उल्टा प्लस, मल्टीप्लाई का उल्टा डिवाइड, डिवाइड का उल्टा मल्टीप्लाई। बस ये दिमाग में रख लो, पूरा लॉजिक आपको क्लियर है, इससे सिंपलेस्ट एक्सप्लेनेशन आपको नहीं मिलेगा। अब देखो कितना मजा आएगा सॉल्व करने में। तो y is equal to minus five को वन के पास भेज दूंगा, तो वन तो पहले से इधर था, वन इक्वल के बाजू में ही था ना, वन पहले से ही था, माइनस फाइव उसके पास आ रहा है तो ये प्लस फाइव हो जाएगा, माइनस फाइव बन गया प्लस फाइव, तो y is equal to one plus five मतलब सिक्स, आंसर आ गया। देखो y is equal to six. यहाँ पे देखो, देखो ध्यान, ध्यान से देखना, eight is equal to t plus five है, ठीक है। मुझे यहाँ पे t चाहिए अकेला, यहाँ पे t अकेला चाहिए मेरे को, ठीक है। प्लस फाइव इधर है तो मैं एट के पास भेज दूंगा तो ये क्या हो जाएगा, माइनस फाइव हो जाएगा, प्लस फाइव इधर जाएगा तो माइनस फाइव हो जाएगा, तो एट माइनस फाइव बीच में है इक्वल, तो टी इधर अकेला बच गया, प्लस फाइव को मैंने एट के पास भेज दिया तो एट माइनस फाइव हो गया, तो एट माइनस फाइव कितना होता है दोस्तों, थ्री होता है, इज इक्वल टू टी आ गया, सीधा करके लिख दो t is equal to three, this is the answer, खत्म, ठीक है। देखो यहाँ पे ध्यान से, four x is equal to fifty two, तो फोर और एक्स के बीच में क्या है, मल्टीप्लीकेशन है ना, फोर एक्स मतलब क्या है, four multiply by x, four x मतलब क्या होता है, फोर मल्टीप्लाई बाय एक्स, तो मुझे सिर्फ एक्स का वैल्यू चाहिए, तो एक्स का वैल्यू चाहिए तो फोर मल्टीप्लाई बाय एक्स है, ये फिफ्टी टू इधर लिखा हुआ है ना, four x is equal to fifty two, तो मैंने सिर्फ एक्स लिखा, लेकिन मुझे फोर यहाँ पे नहीं चाहिए, तो फोर मल्टीप्लाई है तो उस साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई डिवाइड बन जाएगा, तो ये फिफ्टी टू का नीचे आ जाएगा, समझ में आ रहा है, फिफ्टी टू के नीचे आ जाएगा, तो x is equal to fifty two by four, divide कर लो, देखो फोर के टेबल में फोर वन जा फोर, थर्टीन जा फिफ्टी टू, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू होता है, करेक्ट, तो x is equal to thirteen आ गया आंसर। कितना इजी था, है कि नहीं। चौथा देखो, ध्यान से देखना बच्चे, 19 is equal to m minus four, तो सबसे पहले मुझे m का वैल्यू चाहिए तो m उधर ही रहेगा, 19 इधर था, अब ये माइनस फोर जो m के पास था वो माइनस फोर इस साइड आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो 19 प्लस फोर हो गया, समझ में आ रहा है, देखो ध्यान से, 19 प्लस फोर हो गया और ये बीच में इक्वल था तो 19 प्लस फोर कितना होता है, 23 होता है, इज इक्वल टू एम हो गया, सीधा कर दो इसको तो m is equal to twenty three आ गया आंसर, खत्म, है कि नहीं। कितना सिंपल है, आप ही खुद ही देख लो यार, मतलब इससे सिंपल कुछ हो सकता है। देखो समझ में आ रहा है, यहाँ पे देखो p by four is equal to nine, क्या हो जाएगा, p का आंसर चाहिए, p by four मतलब p डिवाइड बाय फोर है, मुझे फोर को उधर भेजना है इक्वल के वो साइड, तो ये डिवाइड वाला चीज मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो p is equal to nine multiply by four हो जाएगा, तो p is equal to nine four thirty six, खत्म। यहाँ पे देखो x plus ten is equal to five, तो ये x इधर ही है, लेकिन ये प्लस टेन मुझे यहाँ पे नहीं चाहिए, उसको उधर भेजना है, तो प्लस टेन उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस टेन उधर जाएगा तो माइनस टेन हो जाएगा, तो x will be equal to five में से टेन गया कितना बचा, माइनस फाइव, ठीक है, x is equal to minus five. पांच में से दस नहीं जाता है, दस में से पांच जाता है, तो टेन माइनस फाइव फाइव, लेकिन छोटे में से बड़ा जा रहा है, इसके लिए मैंने माइनस लिखा, तो ten x is equal to minus five answer आ गया। यहाँ पे देखो m इधर ही रहेगा, माइनस फाइव का यहां काम नहीं है, माइनस फाइव को उधर भेज दूंगा तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेल्व तो पहले से ही था यहाँ पे, माइनस फाइव इधर जाएगा तो प्लस फाइव हो जाएगा, करेक्ट है। तो m is equal to minus twelve plus five. अब मुझे बताओ माइनस ट्वेल्व प्लस फाइव का कैसे लिखोगे, माइनस ट्वेल्व प्लस फाइव मतलब बारह में से माइनस प्लस माइनस करना है, मतलब बारह में से पांच माइनस होगा तो बारह में से पांच गया, कितना बचेगा, सेवन बचेगा। ट्वेल्व में से फाइव गया, सेवन बचेगा, लेकिन बड़ा कौन है यहाँ पे, ट्वेल्व, तो माइनस का साइन आ जाएगा, तो m is equal to minus seven, correct है। मैंने कई बार आपको बताया, कई सारे वीडियोस ट्रिक्स वाले वीडियो बताए हैं कि कैसे माइनस प्लस साथ में आए तो कैसे सॉल्व करना है, तो बहुत ईजी होता है। तो ये माइनस ट्वेल्व प्लस फाइव था ना, तो ये माइनस ये प्लस मिलके माइनस हुआ, तो ट्वेल्व में से फाइव गया, सेवन बचा, बड़ा कौन है ट्वेल्व, तो इसका साइन आएगा माइनस, ठीक है। लास्ट चलो, p plus four is equal to minus one, तो p इधर ही रहेगा, is equal to minus one इधर ही है, ठीक है। तो p is equal to ये माइनस वन इधर ही है, लेकिन प्लस फोर था वो माइनस वन के पास जाएगा तो प्लस फोर माइनस फोर बन जाएगा, तो ये उधर जाएगा माइनस फोर, तो p is equal to minus one minus four, minus minus plus हो जाता है, माइनस माइनस प्लस हो जाता है, तो वन प्लस फोर is five, लेकिन दो माइनस है इसके लिए एक माइनस यहाँ पे डालना पड़ेगा, तो p is equal to minus five. इतना सिंपल है, इतना ज्यादा सिंपल है, ये आप खुद ही देखो दोस्तों, खुद ही देख सकते हो, इतना ज्यादा सिंपलेस्ट एग्जाम्पल हो ही नहीं सकता। करेक्ट है, समझ में आ रहा है, बहुत ज्यादा सिंपल है। अगले क्वेश्चन पे जाते हैं जो कि है दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव। इतना ज्यादा सिंपलेस्ट एग्जांपल मुझे मुझे ऐसा नहीं लगता कि मतलब इससे ज्यादा सिंपलेस्ट एग्जांपल कोई हो सकता है। करेक्ट है, करेक्ट है कि नहीं दोस्तों? तो बिल्कुल अच्छी तरीके से ध्यान दो, और ये जो है ना, ये जो है ना, इससे ज्यादा सिंपलेस्ट कुछ हो ही नहीं सकता, ठीक है। चलो अब क्या करेंगे हम लोग, अगले क्वेश्चन पे जाएंगे, और अगला क्वेश्चन क्या है फटाफट से इसको सॉल्व करने की हम लोग कोशिश करते हैं। चलो तो देखो अगला क्वेश्चन रीड करो। सबसे पहले क्या करोगे सब लोग, अगला क्वेश्चन जो दिख रहा है बोर्ड के ऊपर उसको आप जितना हो सके अच्छी तरीके से रीड कर लो, तभी आपको समझेगा कि क्या हो रहा है। करेक्ट है कि नहीं? फटाफट से रीड करो। चलो समझ में आ रहा है, रीड करते रहो सब लोग फटाफट से, जितना हो सके रीड करो कि क्या क्वेश्चन पूछा है, क्या क्वेश्चन पूछा है वो रीड करो, तभी तो आपको समझ में आएगा कि एक्चुअल में पूछा क्या है यहाँ पे, ठीक है। चलो तो चलो हम लोग फटाफट से इसको सॉल्व कराते हैं। देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन, देखो हरबा ओन सम शिप, हरबा एक लड़की का नाम है, लड़का का नाम है पता नहीं, वो शिप उसके पास है, बहुत सारे शिप्स है उसके पास। After selling 34 of them in the market, मतलब हरबा के पास बहुत सारे शिप्स थे, उसने 34 मार्केट में बेच दिया, उसके पास फिर भी कितना बच गया, 176 बच गया। How many ship did Harba had the first, मतलब इनिशियली उसके पास कितना था। तो सबसे पहले मैं मान लेता हूं, क्या मानूंगा देखो यहां पे ध्यान से, let Harba have X ship, मुझे पता नहीं है ना कितने शिप थे, तो समझ लो मैंने मान लिया कि उसके पास एक्स शिप रहेंगे, एक्स में कितने भी आ सकते हैं, 100, 200, 500, 5, 10, 20, जितने भी है वो होंगे। तो हरबा हैव एक्स शिप्स। तो हमारा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन ये बोलता है कि आफ्टर सेलिंग 34 ऑफ देम, मतलब पहले उसके पास एक्स था, एक्स एक्स शिप थे उसके पास, मतलब बहुत सारे शिप्स थे, उसमें से उसने 34 बेच दिया, तो 34 बेच दिया तो मतलब 34 कम हो गया ना, तो कम हो गया मतलब माइनस करना पड़ेगा। तो एक्स पहले था, उसको 34 बेच दिया तो x माइनस थर्टी फोर हो गया, फिर उसके पास कितना बच गया, उसके पास बच गया 176, तो x minus thirty four is equal to one यानी कि हमारा आंसर क्या आएगा, x का वैल्यू निकालना है हमें, मतलब हमें कितने हरबा के पास कितने शिप्स थे वो बताना है ना, तो x का वैल्यू निकालना है, तो x इधर ही रहेगा, माइनस थर्टी फोर उधर जाएगा तो प्लस थर्टी फोर बन जाएगा, तो वन सेवेंटी सिक्स पहले से ही था, माइनस थर्टी फोर इस साइड आया तो प्लस थर्टी फोर बन गया, और x is equal to one seventy six plus thirty four कितना हो जाएगा, लगभग दो सौ दस हो जाएगा। तो x is equal to two hundred ten आ गया। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, therefore Harba have, Harba have दो सौ दस शिप। कितने शिप आएंगे उसके पास, दो सौ दस शिप्स होंगे उसके पास, तभी जाके हम लोग ये चीज उसको बता सकते हैं। करेक्ट है, क्लियर है दोस्तों, समझ में आ रहा है कितना इजी एग्जांपल्स है। तो ऐसे कई सारे एग्जांपल्स आपको देखने मिल जाएंगे आपके बोर्ड एग्जाम में, मतलब सॉरी बोर्ड एग्जाम आदत हो गई है बोलना टेंथ वालों के लिए, आपके फाइनल एग्जाम में या फिर जो भी आपका यूनिट टेस्ट वगैरह आएंगे, तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, मतलब जो वर्ड प्रॉब्लम वाले होते हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस को समझना होता है और बस सॉल्व करना होता है, बहुत ईजी है। देखो second question, Sakshi prepared some jam at home and fill in the bottles after giving away seven of the bottles to her friend. मतलब समझ लो उसके पास कितना था, let Sakshi have X bottle, कितने बॉटल रहेंगे उसके पास, एक्स बॉटल, मुझे पता नहीं है, एक्स बॉटल थे, ठीक है, उसमें से उसने कितना दे दिया, सेवन बॉटल अपने फ्रेंड को दे दिया और उसके पास बारह बचा, तो एक्स पहले उसके पास था, उसमें से सेवन बॉटल उसको दे दिया और कितना बच रहा है उसके पास, बारह बॉटल बच रहा है, ठीक है। हमको आगे के क्वेश्चन पूछा है how many bottles had she made in all, मतलब टोटल उसके पास कितने बॉटल थे। अब इफ शी फिल्ड, देखो यहां पे, if she filled 250 gram of jam in each bottle, मतलब ये एक और क्वेश्चन इसमें पूछ लिया है कि उसने ना 250 ग्राम जैम जो है भरा था, किसमें भरा था, एक बॉटल के अंदर, पर बॉटल के अंदर 250 ग्राम भरा था, तो टोटल वेट कितना होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे x का वैल्यू निकालेंगे, मतलब टोटल बॉटल कितने थे, तो x इधर ही रहेगा, माइनस सेवन उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस सेवन हो जाएगा, तो ट्वेल्व प्लस सेवन यानी x is equal to nineteen हो जाएगा, यानी कि जो साक्षी है हैव 19 बॉटल्स, उसके पास कितने बॉटल है, 19 बॉटल है। समझ में आ रहा है, साक्षी के पास कितने बॉटल है, 19 बॉटल है, करेक्ट, समझ में आ रहा है कितने बॉटल है, 19 बॉटल, ओके। अब उसमें हर बॉटल में 250 ग्राम जैम जो है भरा है, मतलब 19 बॉटल है, 19 बॉटल में अगर 250 ग्राम अगर भरेगी तो मल्टीप्लाई कर लो, मल्टीप्लाई कर लो, यहां पे करता हूं साइड में 250 मल्टीप्लाई बाय 19 कर लो, nine nine zero zero, nine five forty five, four carry, nine two eighteen और ये 22 हो गया, zero one zero zero, one five five, one two two, zero five seven और फोर, फोर सेवन फाइव जीरो, मतलब four seven five zero gram total उसका वेट हो जाएगा। अब इसको केजी में अगर मुझे डालना है, क्योंकि टोटल वेट पूछा है ना, तो ऐसा भी लिखा तो भी चलेगा, ठीक है, ऐसा लिखा तो भी चलेगा, लेकिन चार सात पांच जीरो मतलब चार हजार सात सौ पचास ग्राम, तो मुझे पता है कि एक किलो में हजार ग्राम होता है, तो ये हो जाएगा four point seven five zero KG, मतलब लगभग चार किलो सात सौ पचास ग्राम के आसपास टोटल वेट हो जाएगा उस डब्बे का, मतलब उस जैम के बॉटल का, पूरा मिला के नाइनटीन बॉटल थे उसके पास, तो पूरा मिला के इतने हो गए, करेक्ट। समझ में आ रहा है दोस्तों कितना इजी था। अब चलते हैं हमारे अगले और आखिरी क्वेश्चन इस प्रैक्टिस सेट का, जो कि अर्चना ने bought some kilogram of wheat, उसने कुछ गेहूं खरीदा, she requires 12 kg per month and she got enough wheat milled for 3 months. After that she had 14 kg left, मतलब उसको 12 किलो लगेगा हर महीने का, ठीक है, and she got enough wheat milled for three month, मतलब उसको तीन महीने के लिए उसके पास पर्याप्त जो भी गेहूं था, आटा, वो मिल गया। उसके बाद फिर भी उसके पास चौदह केजी जो है वो बच रहा है, ठीक है। तो टोटल वीट अर्चना ने कितना खरीदा होगा वो हमें क्वेश्चन पूछा है। तो बहुत ज्यादा सिंपल है, इसमें मतलब कुछ लॉजिक ही नहीं है। तो यहां पे सबसे पहले अगर मैं बात करूं, टोटल एक महीने में जो अर्चना है कितना खरीदती है, अर्चना बॉट कितना, बारह केजी पर मंथ, मतलब एक महीने में बारह केजी खरीदती है। सीधी बात है, अर्चना जो है एक महीने में बारह केजी खरीदती है। ओके, तो यहां पे तीन महीना यहां पे दिया हुआ है, तीन महीने में कितना हो जाएगा, तो थ्री मंथ में कितना हो जाएगा बताओ, तो थ्री मंथ में हो जाएगा ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय थ्री यानी कि थर्टी सिक्स केजी, मतलब तीन महीने का उसका गेहूं कितना हो गया, छत्तीस केजी हो गया। अब छत्तीस केजी उसको जो है वो लग रहा है, ठीक है। तो समझ लो कि टोटल कितना उसने खरीदा होगा वो मैंने मान लिया एक्स, तो let let X be the wheat, wheat का स्पेलिंग क्या है, डब्ल्यू एच है ना, हाँ, wheat Archana bought, Archana bought, Archana ने समझ लो एक्स केजी, एक्स केजी वीट खरीदा होगा, समझ लो एक्स केजी वीट खरीदा होगा। अब एक्स केजी उसने वीट खरीदा है, लेकिन उसमें से उसका तीन महीने में कितना हो रहा है, कितना खर्च हो रहा है यहाँ पे आप देखो छत्तीस केजी जो है वो यहाँ पे खर्च हो रहा है। तो मतलब एक्स में से छत्तीस उसका खर्च हो रहा है तीन महीने में, छत्तीस किलो खर्च हो रहा है, फिर भी उसके पास चौदह किलो बच जा रहा है, मतलब x minus thirteen is equal to fourteen, ठीक है, चौदह किलो बच जा रहा है। तो x is equal to कितना हो जाएगा, माइनस थर्टी सिक्स इधर है तो वो उसको इधर भेजूंगा तो ये फोर्टीन के साथ जाके प्लस थर्टी सिक्स हो जाएगा, तो x will be equal to पचास, ठीक है। तो x पचास है, तो देयरफॉर अर्चना ने कितना टोटल खरीदा था, तो अर्चना बॉट पचास केजी वीट, मतलब उसने कितना गेहूं खरीदा होगा, पचास किलो गेहूं जो है वो टोटल उसने खरीदा होगा। करेक्ट, कितना इजी क्वेश्चन था। तो ऐसे राशन वगैरह हम लोग खुद लाते हैं, जैसे कि मैं तो फिलहाल खुद ही राशन लेके आता हूँ, जाता हूँ मैं मार्केट, मार्ट चले जाता हूँ, डी मार्ट चले जाता हूँ, मैं लेके आ जाता हूँ, तो आपको आइडिया लग जाता है। जब आप बड़े हो जाओगे तो अपने घर का राशन पानी जब खुद भराओगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ ये लेक्चर कंप्लीट होता है, मतलब पूरा practice set number twenty seven complete कर दिया। इसी के साथ ये चैप्टर भी हमारा कंप्लीट हो गया। करेक्ट, कितना मजा आया, सिर्फ दो लेक्चर में हमने कंप्लीट कर दिया पूरा एंटायर चैप्टर। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जितना हो सके अभी अच्छे तरीके से पढ़ाई करते रहो, जितना हो सके नॉलेज गेन करते रहो। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया होगा आपको तो वीडियो को लाइक कर देना, और कौन से चैप्टर्स हम स्टार्ट करें, वैसे तो हम लाइन बाय लाइन ही जाने वाले, लेकिन आप लोग कमेंट कर सकते हो क्या क्या हम पढ़ा सकते हैं, साइंस का, मैथ्स का, जो भी आप कमेंट कर देना, ठीक है। वीडियो पसंद है तो लाइक करना, शेयर जरूर से करना, हर एक छठवीं के बच्चे तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए। कितना मेहनत हमने कर रहे हैं यार, इतना मेहनत शायद शायद ही कोई करता होगा यार, तो इतना मेहनत जो कर रहे हैं ना, वो मेहनत के लिए एक छोटा सा एफर्ट आप लोग लगा दो, शेयर बटन पर क्लिक कर दो और अपने दोस्तों को शेयर कर देना, सबको बता देना कि यार यहां से पढ़ो आप लोग, ठीक है। प्लीज शेयर टू एवरीवन। पहली बार आए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.